नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के इतिहास की क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, अपने राजस्थान के इतिहास में मारवाड़ का इतिहास चल रहा था, जिसमें अपने मारवाड़ के इतिहास में लास्ट में अपने जसवंत सिंह की चर्चा की थी। और जसवंत सिंह की जो चर्चा की थी मारवाड़ के इतिहास में जसवंत सिंह की, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि जसवंत सिंह का एक दरबारी जिसका नाम है आसकरण, और उन्हीं आसकरण के एक पुत्र महान शासक जिनका नाम आता है दुर्गादास राठौड़। तो आज अपने इन्हीं दुर्गादास राठौड़ की चर्चा करने वाले हैं कि मायड़ ऐसा पूत जन जेड़ा दुर्गादास, बिन धरा ने बांध राखियो बिन थंब आकाश। तो ये पूरी की पूरी धरा को बांध धरा ने राखियो बिन थंब आकाश। तो ये पूरी की पूरी धरा को बांध कर जिसने रखा उनका नाम दुर्गादास राठौड़, जिन्होंने जसवंत सिंह के पुत्र अजीत सिंह की भी क्या है कि रक्षा की थी, औरंगजेब से इनको बचाया था, कैद से छुड़ाने में जो है इन्होंने मदद की थी। तो आज अपने इनकी चर्चा करने वाले हैं किनकी, दुर्गादास राठौड़। दुर्गादास राठौड़ का जो जन्म आता है, जन्म के बारे में चर्चा करें तो दुर्गादास राठौड़ का जो जन्म है वो जन्म माना जाता है 13 अगस्त 1638 ईस्वी। और ये जो 13 अगस्त 1638 ईस्वी इनका जो जन्म माना जाता है वो जन्म स्थान जो है वो आपके सालव गांव है, मारवाड़ में पड़ता है। कौन सा गांव? सालव गांव। वर्तमान में ये सालव गांव जो है वो कहाँ चला गया है? बाड़मेर में चला गया है। ध्यान रखना, कहाँ चला गया है? बाड़मेर में। पिता के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, इनके पिता का नाम क्या था? आसकरण था, ठीक है। और इनकी जो माता थी उन माता का नाम क्या आता है? नेत कंवर आता है। क्या आता है? नेत कंवर आता है, जो कि आसकरण की तीसरी पत्नी थी। क्या थी? आसकरण की तीसरी पत्नी मानी जाती है। और इसी नेत कंवर ने इनका जो है लूणवा गांव में, कौन से गांव में? लूणवा गांव में जो है इनका जो है क्या किया था? लालन पालन किया था। लूणवा गांव में दुर्गादास राठौड़ का क्या किया है? लालन पालन किया है। तो जब अब आपको पता है कि जब जिस समय जसवंत सिंह की मृत्यु हुई थी, किसकी? जसवंत सिंह की जो मृत्यु हुई थी वो जामरूद नामक स्थान पर हुई थी, मैंने आपको बताया था जामरूद नामक स्थान पर हुई थी। तब जसवंत सिंह की दो पत्नियां थी, जिनमें एक का नाम आता है जादम और दूसरी का नाम था नरुकी। क्या नाम आता है? नरुकी। और जादम के जो पुत्र था उस पुत्र का नाम आता है अजीत सिंह। क्या नाम आता है? अजीत सिंह। और नरुकी जो पुत्र था उसका नाम आता है दल थम्बन। क्या नाम आता है? दल थम्बन। और इनको जो है इनको कैद कर लिया गया था किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा। किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा कैद कर लिया गया और नूरगढ़ के किले में रखा गया था। कौन से दुर्ग में? नूरगढ़ दुर्ग। और नूरगढ़ दुर्ग जो पड़ता है वो कहाँ पड़ता है आपके? नूरगढ़ दुर्ग दिल्ली के अंदर इनको कैद करके क्या है रखा गया था। तब दल थम्बन की तो कुछ समय पश्चात क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। दल थम्बन की तो कुछ समय पश्चात मृत्यु हो जाती है, लेकिन अजीत सिंह, इस अजीत सिंह को जो है कैद करके रखा और इन्हें छुड़ाने में जो है दुर्गादास राठौड़ ने क्या की थी?
मदद की थी। तो इसमें इनके सहयोगी आते हैं, जैसे दुर्गादास राठौड़ हैं। कौन है? दुर्गादास राठौड़, मुकुंददास खिंची, मुकुंददास खिंची, एक का नाम आता है गोराधाय, गोराधाय या जिसे बाघेली, किस नाम से? बाघेली के नाम से जाना जाता है। और इसी गोराधाय बाघेली या इसे क्या कहा जाता है? रूपाधाय या मारवाड़ की पन्ना धाय के उपनाम से जाना जाता है। मारवाड़ की पन्ना धाय के उपनाम से जाना जाता है। इन्होंने जो है, इन्होंने जो है मिलकर जो है किसको? अजीतसिंह को कैद से छुड़ाया था। किसकी कैद से छुड़ाया था? तो अजीतसिंह को कैद से छुड़ाया था, औरंगजेब की कैद से छुड़ाया था। और औरंगजेब की कैद से छुड़ाकर जो है जो कहाँ पहुँचा दिया था? तो कालिंद्री मंदिर। कहाँ? कालिंद्री गांव में ये कालिंद्री मंदिर पड़ता है। यहाँ पर जगदेव नाम के ब्राह्मण थे, जयदेव, सॉरी जयदेव नाम के ब्राह्मण थे, इनके पास पहुंचा दिया था। और ये कहाँ पड़ता है? सिरोही के अंदर। कहाँ पड़ता है? सिरोही में पड़ता है, ध्यान रखना, वहाँ पहुंचा दिया था। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर अजीतसिंह के बारे में बता देता हूँ। अजीतसिंह, अजीतसिंह का जो जन्म है वो जन्म 1679 ईस्वी में माना जाता है। कहाँ हुआ था? लाहौर में हुआ था। लाहौर कहाँ पड़ता है? रावी नदी के किनारे पड़ता है। यहाँ पर इनका क्या माना जाता है? जन्म माना जाता है, ठीक है ना। और ये जो है अजीतसिंह है, अजीतसिंह का जन्म जो है 1679 ईस्वी के अंदर जो है लाहौर में, लाहौर में कहाँ पर माना जाता है? रावी नदी के किनारे माना जाता है, ठीक है ना। तो ये देखो, ये आपके राठौड़ दुर्गादास राठौड़, आठ पहर चौसठ घड़ी घुड़ले ऊपर वास, सेल अणी हूँ सेक तो बाटी दुर्गादास। तो ये जो है दुर्गादास राठौड़ के आपको जो है फोटो ये दिखाई दे ही रही होगी, इन्होंने किस तरह से जो है इनके साथ संघर्ष किया और अजीतसिंह की क्या की थी, रक्षा की थी। तो ध्यान रखना, इनको अजीतसिंह को इनकी कैद से छुड़ाने में मदद जो है दुर्गादास राठौड़, अचल मुकुंददास खिंची जो है और इनके द्वारा की गई है। और ध्यान रखना इसके बाद में जो है ये कहाँ चले गए थे? मेवाड़ के महाराणा, मेवाड़ के महाराणा राज सिंह की शरण में चले गए थे। तो ध्यान रखना, इन्हें ही राज सिंह ने, मेवाड़ के महाराणा राज सिंह ने इन्हें केलवा की जागीर, केलवा कहाँ पड़ता है? राजसमंद में पड़ता है। केलवा की जागीर क्या कर दी? प्रदान कर दी थी। किनको प्रदान कर दी थी? तो इस अजीतसिंह के पालन पोषण के लिए मेवाड़ के राणा जो है, मेवाड़ के राणा राज सिंह ने इनको कौन सी जागीर प्रदान की है? केलवा की जागीर प्रदान की है। कौन सी जागीर प्रदान की है? केलवा की जागीर प्रदान की है। ध्यान रखना इस बात का, ठीक है ना। इसके बाद में अगर हम चर्चा करें तो इसके बाद में आपके सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है यहाँ पर बनेगी वो यही बनेगी। अब इस बात का पता औरंगजेब को चलता है। किसको? औरंगजेब को। तो औरंगजेब को तो पूरा तो पता ही नहीं था भी औरंगजेब जो है, औरंगजेब एक नकली अजीतसिंह को पाल रहा था।
नकली अजीतसिंह को पाल रहा था। और नकली अजीतसिंह जब युवा हुआ तो उसका नाम जो है इसने मोहम्मदी राज कर दिया था। क्या कर दिया? मोहम्मदी राज। इसको पता ही नहीं था कि ये अजीतसिंह जो है असली अजीतसिंह है। तो इसने जो है नकली अजीतसिंह को ये जो है पाल रहा था, क्योंकि उसके जगह जो है रूपाधाई का जो पुत्र है, रूपाधाई गोराधाई जो सपेरिन थी, वो जो है उसको वहां पर उसके पुत्र को छोड़ाते हैं और उसको नकली अजीतसिंह के रूप में पाल रहा है कौन? औरंगजेब पाल रहा है। औरंगजेब जो है नकली अजीतसिंह के रूप में उसको पाल रहा है। तब बताते हैं कि उसका जो है औरंगजेब ने नाम बदल कर क्या है कि मोहम्मदी राज कर दिया। अब आपको पता है कि यहां पर एक तो दुर्गादास राठौड़, दुर्गादास राठौड़ और इसके अलावा जो है मारवाड़ के राज सिंह, मतलब मारवाड़ सॉरी मेवाड़ के राज सिंह, मेवाड़ और मारवाड़ का एक तरह से क्या बन गया यहां पर? संगठन बन गया। मेवाड़ और मारवाड़ का क्या बन गया यहां पर? संगठन बन गया। अब इस संगठन को तोड़ने के लिए, इस संगठन को तोड़ने के लिए तो औरंगजेब ने क्या किया? औरंगजेब ने अपने पुत्र किसको? अकबर को भेजा। अकबर सेकंड नाम आता है, अकबर द्वितीय। इस अकबर को भेजा, संगठन को तोड़ने के लिए अकबर को भेजा। किसको भेजा? अकबर को भेजा। किसने? औरंगजेब ने। राजपूतों के खिलाफ भेजता है। और औरंगजेब जो है अभी तक जोधपुर पर शासक नहीं बने हैं, तो जोधपुर को भूमि को क्या घोषित कर देता है? ये खालसा घोषित कर देता है, खालसा घोषित कर देता है जोधपुर की भूमि को। और जोधपुर में ताहिर खां नाम के किसको? ताहिर खां को क्या करता है? जोधपुर में नियुक्त करता है ये। तो ध्यान रखना, औरंगजेब ने क्या किया कि अपने पुत्र अकबर द्वितीय को भेजा इनके विरुद्ध, राजपूतों के विरुद्ध। तब बताते हैं कि अब वास्तव में इसने क्या किया, अकबर ने क्या किया वास्तव में, अकबर ने ही अपने आप को क्या घोषित कर लिया, राजस्थान जाकर अपने आप को शासक घोषित कर लिया। भी इसको भी किसी ने भड़का दिया होगा, तो अकबर ने अपने आप को क्या कर लिया, राजस्थान जाकर 1 जनवरी सोलह सौ इक्यासी ईस्वी को पाली जिले के कौन से प्रांत में, नाडोल प्रांत में अपने आप को भारत का बादशाह घोषित कर लिया। भारत का क्या घोषित कर लिया? बादशाह घोषित कर लिया। अब यह शासक बन गया। अकबर ने अपने आप को जो है शासक घोषित कर लिया। किसने? अकबर ने। किसके विरुद्ध? अपने पिता औरंगजेब के विरुद्ध। तब बताते हैं कि औरंगजेब ने क्या किया, औरंगजेब ने एक कूटनीतिक चाल चली भी अब किसी न किसी तरह से जो है, अब वो तो उनके साथ मिल गया है अकबर तो, तो अब क्या किया जाए इस स्थिति में। तब बताते हैं कि औरंगजेब ने चाल चली और औरंगजेब ने चाल ये चली तो औरंगजेब ने कहा, एक पत्र लिखा और जिस पत्र में लिखा हुआ था कि बेटा हो तो ऐसा अकबर तेरे जैसा, जो कि मेरे सारे के सारे दुश्मनों को क्या किया, दुश्मनों को एक स्थान पर एकत्रित कर दिया, एक स्थान पर क्या कर दिया? एकत्रित कर दिया। और यह पत्र जो है वो किसके पास भेज दिया गया? दुर्गादास राठौड़ के पास। दुर्गादास राठौड़ इस बात से बहुत नाराज हुए। दुर्गादास ने कहा कि आपने हमारे साथ विश्वासघात किया है, ठीक है। दुर्गादास के खेमे के बाहर डलवा दिया गया, ठीक है। और बेटा हो तो तेरे जैसा, अकबर तेरे जैसा। तो दुर्गादास राठौड़ ने यह जो है पत्र पढ़ा और अकबर के विरुद्ध इसका एक तरह से अविश्वासी हो गया था और अविश्वासी हो गया। तो अब इसके बाद में बताते हैं कि दुर्गादास राठौड़ वो क्षेत्र छोड़कर जो है मैदान छोड़कर वापस आ जाते हैं। अकबर अब दुर्गादास राठौड़ से क्या करता है? पुनः मिलता है। अकबर दुर्गादास राठौड़ से क्या करता है? पुनः मिलता है, ध्यान रखना। तो अकबर अब दुर्गादास राठौड़ से पुनः मिलेगा। पहले मैंने आपको बताया वास्तव में क्या हुआ कि पहले यह हुआ है कि अब इनके विरुद्ध भेजा गया, राजपूतों के संगठन के विरुद्ध अकबर को भेजा गया, लेकिन अकबर ने वहां जाने के पश्चात, राजस्थान जाने के पश्चात अपने आप को वहां का क्या घोषित कर लिया? स्वतंत्र राजा घोषित कर लिया। ऐसी स्थिति में हुआ क्या कि ऐसी स्थिति में स्वतंत्र राजा घोषित कर लिया, तो अब इसके बाद में दुर्गादास राठौड़ वगैरह से ये मिले। लेकिन अब औरंगजेब ने एक पत्र लिखा, जिस पत्र में लिखा कि बेटा हो तो तेरे जैसा, अकबर तेरे जैसा, जो मेरे सारे दुश्मनों को एक साथ ले आया। तो पहले तो यह दुर्गादास राठौड़ के सहयोगी रहा अकबर, लेकिन यह पत्र दुर्गादास राठौड़ को मिला तो दुर्गादास राठौड़ ने कहा अभी अकबर ने तो विश्वासघात किया है। तब उसके बाद में जो है दुर्गादास राठौड़ वो क्षेत्र छोड़कर चले जाते हैं। लेकिन अब अकबर दुर्गादास राठौड़ से क्या करता है कि पुनः मिलता है और दुर्गादास राठौड़ अकबर से जो है पुनः मिलता है। और अकबर ने जो है दुर्गादास राठौड़ से क्या मांगी थी? सहायता मांगी। इसी दौरान जो है क्या हुआ कि औरंगजेब का, किसका? औरंगजेब का मेवाड़ अभियान शुरू हो गया। कौन सा अभियान है? मेवाड़ अभियान शुरू हो गया। तब अकबर जो दुर्गादास राठौड़ प्लस अकबर प्लस अकबर दोनों मिलकर जो है दुर्गादास राठौड़ और अकबर दोनों मिलकर जो है महाराष्ट्र के शिवाजी के पुत्र संभाजी की शरण में चले जाते हैं। कहाँ चले जाते हैं? संभाजी की शरण में चले गए। और लेकिन औरंगजेब ने उनका पीछा करते हुए मराठों के विरुद्ध अभियान कर दिया था। अब औरंगजेब ने इनका पीछा किया और औरंगजेब ने क्या किया, अपना अभियान किन के विरुद्ध रखा? मराठों के विरुद्ध रखा। तब अकबर बताती हैं कि अकबर अपने पुत्र, अकबर अपने पुत्र जिसका नाम था बुलंद अख्तर, क्या नाम आता है? बुलंद अख्तर, और अपनी पुत्री जिसका नाम है सफिया तुनिशा, सफिया तुनिशा, सफिया तुनिशा, एक तो अपने पुत्र बुलंद अख्तर और एक अपनी पुत्री जो है सफिया तुनिशा, ये जो है इन दोनों को किसके पास है? दुर्गादास राठौड़ के पास सौंप कर जो है अकबर कहाँ चला जाता है? अकबर फारस चला जाता है। कहाँ चला जाता है? फारस चला गया था। अकबर फारस चला गया था। दुर्गादास राठौड़ जो है, दुर्गादास राठौड़ को सौंप कर अकबर कहाँ चला जाता है? अब अकबर फारस चला गया था। तब दुर्गादास राठौड़ ने बताते हैं कि बुलंद अख्तर और सफिया तुनिशा का जो है पालन पोषण है, वो पालन पोषण मुस्लिम रीति रिवाज से किया था। किससे किया था? मुस्लिम रीति रिवाज से किया था। किसने किया है? दुर्गादास राठौड़ ने किया है। दुर्गादास राठौड़ ने इनका पालन पोषण मुस्लिम रीति रिवाज से किया है। और सोलह ईस्वी में औरंगज़ेब जो है, औरंगज़ेब को अब अपने पुत्र, पुत्रों को देखने की लालसा हुई तो इन्होंने दुर्गादास राठौड़ को बुलाया। किसको बुलाया? दुर्गादास राठौड़ को बुलाया। ठीक है ना? तो अब ये जो है दुर्गादास राठौड़ को बुलाया है पुत्र पुत्रों को देखने के लिए, समाचार भिजवाया। तो दुर्गादास राठौड़ जो है अब किसके पास? औरंगज़ेब के समक्ष। किसके समक्ष? औरंगज़ेब के समक्ष क्या होते हैं? दुर्गादास राठौड़ प्रस्तुत होते हैं। तब बताते हैं कि औरंगज़ेब ने कहा कि इनको जो है अपने पुत्रों और पुत्री के लिए कहा कि आप इनको ले जाइए और इनको कुरान की शिक्षा दीजिए। तब वो पुत्र पुत्री बड़े शाणे थे, आजकल के टाबर शाणे होते हैं, तो वो बोल उठे कि सर हमें, दादाजी हमें जो है कुरान की शिक्षा अच्छी तरह से आती है, दुर्गा बाबा ने हमें जो है सब कुछ सिखा दिया था। तो इस तरह से दुर, दुर्गादास राठौड़ के इन कार्यों से जो है औरंगज़ेब बहुत प्रसन्न होता है। क्या होता है? प्रसन्न होता है। दुर्गादास राठौड़ के इन कार्यों से औरंगज़ेब प्रसन्न होता है। उसे पाटन, जेतारण, मेड़ता और सिवाना ये परगना देता है। औरंगज़ेब जो है पाटन, जेतारण, मेड़ता और सिवाना, पाटन गुजरात के अंदर, पाटन का जो है इसको क्या बना देता है? सूबेदार बना देता है। जेतारण पाली के अंदर, मेड़ता जो है मेड़ता नागौर के अंदर, सिवाना जालोर के अंदर। ये जो है पाटन का गुजरात में जो है सूबेदार बना देता है। पाटन गुजरात में जेतारण, मेड़ता और सिवाना का इनको क्या दे देता है? परगना दे देता है। और अजीतसिंह को, अजीतसिंह को भी, किसको? अजीतसिंह को भी जो है किसका? जालोर और सांचौर का परगना देता है। सारी बातों को भूल जाता है और जालोर और सांचौर का परगना दे देता है। अब यहां पर थोड़ी खड़बड़ मच गई। खड़बड़ क्या मची कि अजीतसिंह को जालोर सांचौर मतलब राजा कौन है? अजीतसिंह एक तरह से, और ये सेवक ही है दुर्गादास राठौड़, तो इसको ज्यादा परगने दे दिए, इसको कम परगने दे दिए। ठीक है, दुर्गादास राठौड़ को मनसबदारी भी ज्यादा दे दी गई। दुर्गादास राठौड़ को मनसबदारी भी क्या दे दी गई? ज्यादा दे दी गई, जिससे इसके जो है खलबली मच जाती है पूरी की पूरी। किससे? तो अजीतसिंह को, जिसके कारण जो है अजीतसिंह अब क्या करता है कि अजीतसिंह, क्योंकि अजीतसिंह को तो लगभग 1500 जात और 500 मनसबदार दी गई थी, लेकिन दुर्गादास राठौड़ को जो है, दुर्गादास राठौड़ को अधिकतम 5500 की मनसबदारी दे दी गई थी इस तरह से। ठीक है ना। तब ऐसे ऐसे में हुआ क्या कि ऐसे में दोनों के बीच में खलबली मच गई, और खलबली मच गई तब बताते हैं कि दुर्गादास राठौड़ को, किसको? दुर्गादास राठौड़ को अजीतसिंह क्या दे देता है? देश निकाला दे देता है। किसी के कई सुनी बातों पर इसने विश्वास कर लिया था। किसने? अजीतसिंह ने। और इसीलिए तो अजीतसिंह को जी एच ओझा ने कान का कच्चा कहा है। ध्यान रखना, क्या कहा है? कान का कच्चा कहा है। क्यों कहा है? क्योंकि कई सुनी बातों पर विश्वास कर लिया और दुर्गादास राठौड़ को क्या दे दिया? देश निकाला दे दिया, मतलब मारवाड़ से निकाल दिया इसको। इस तरह से इसने इसको कान का कच्चा कहा है। ठीक है ना। तो अब दुर्गादास राठौड़ जो हैं, दुर्गादास राठौड़ मेवाड़ के महाराणा की शरण में चले जाते हैं, मेवाड़ के महाराणा की शरण में चले जाते हैं। तो मेवाड़ के महाराणा इसे जो है विजयपुर की जागीर देते हैं, विजयपुर की क्या देते हैं? जागीर देते हैं और रामपुरा पर अधिकार करने के लिए भेज देते हैं। रामपुरा पर क्या करने के लिए? अधिकार करने के लिए भेज देते हैं। तब दुर्गादास राठौड़ रामपुरा के लिए 1717 ईस्वी में, ठीक है, रामपुरा पर क्या कर देते हैं? रामपुरा पर अधिकार कर लेते हैं। लेकिन इसी समय 1718 में दुर्गादास राठौड़ की क्या हो जाती है? 22 नवंबर 1718 ईस्वी को दुर्गादास राठौड़ की क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। 22 नवंबर 1718 ईस्वी को दुर्गादास राठौड़ की मृत्यु हो जाती है। कहाँ होती है? उज्जैन एमपी। कौन सी नदी के किनारे? सिपरा नदी के किनारे। सिपरा नदी के किनारे जो है इनकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है उज्जैन एमपी के अंदर। और इनकी जो स्मारक या छतरी बनी हुई है वो छतरी कहाँ बनी हुई है? रामपुरा गांव में बनी हुई है। कहाँ बनी हुई है? रामपुरा गांव में। और कहाँ है? उज्जैन है, ठीक है ना। उस समय जो है मेवाड़ के पहले शासक थे, उनका नाम आता है अमर सिंह सेकंड। अमर सिंह सेकंड ने जो है इनको जो है विजयपुर की क्या प्रदान की थी? जागीर प्रदान की थी। विजयपुर की क्या प्रदान की है? जागीर प्रदान की है। इसके बाद में ये कहाँ चले जाते हैं? रामपुरा की तरफ। और 22 नवंबर 1718 ईस्वी को इनको जो है जो इनकी मृत्यु हो जाती है उज्जैन एमपी सिपरा नदी के किनारे। इनकी छतरी जो है रामपुरा गांव उज्जैन में बनी हुई है, ध्यान रखना। वीर दुर्गादास को, वीर दुर्गादास राठौड़ को, ठीक है, एक तो ध्यान रखना, जसवंत सिंह ने मारवाड़ का भावी रक्षक कहा था। क्या कहा था? मारवाड़ का भावी रक्षक कहा था। राठौड़ों का यूलिसिस कहा था, राठौड़ों का यूलिसिस या फिर प्लेटो कहा था। राठौड़ों का यूलिसिस प्लेटो कहा है किसको? वीर दुर्गादास राठौड़ को। ये सिर्फ ये ध्यान रखना, ये किसने कहा है? जसवंत सिंह ने कहा है। सिर्फ जसवंत सिंह ने कहा है। इनको क्या कहा है? मारवाड़ का भावी रक्षक। राठौड़ों का यूलिसिस, राठौड़ों का प्लेटो कहा जाता है इनको। मारवाड़ का गेरीबाल्डी कहा जाता है। मारवाड़ का क्या कहा जाता है? गेरीबाल्डी कहा जाता है। किनको? दुर्गादास राठौड़ को। मारवाड़ का उद्धारक कहा जाता है। मारवाड़ का उद्धारक कहा जाता है किसको? दुर्गादास राठौड़ को। मारवाड़ का चाणक्य कहा जाता है। मारवाड़ का क्या कहा जाता है? चाणक्य कहा जाता है। किसको कहा जाता है? दुर्गादास राठौड़ को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? दुर्गादास राठौड़ को मारवाड़ का चाणक्य भी कहा जाता है। ध्यान रखना, कर्नल टोड ने क्या कहा था? कर्नल टोड ने कहा कि वीर दुर्गादास राठौड़ को, किसको? वीर दुर्गादास राठौड़ को मुगलों का धन, मुगलों का धन व शक्ति, वह शक्ति ने कभी विचलित, कभी विचलित, वह शक्ति कभी विचलित नहीं कर पाई, नहीं कर पाई।
वह एक वीर योद्धा व कूटनीतिक मंत्री थे। वह एक वीर योद्धा व कूटनीतिक मंत्री थे। ध्यान रखना, कर्नल टॉड, कर्नल टॉड ने इनके बारे में कहा था कि वीर दुर्गादास राठौड़ को मुगलों का धन व शक्ति ने कभी विचलित नहीं किया, धन व शक्ति कभी विचलित नहीं कर पाई, धन व शक्ति कभी विचलित नहीं कर पाई। वह वीर योद्धा और कूटनीतिक क्या थे? मंत्री थे। कौन? वीर दुर्गादास राठौड़। कौन थे? वीर दुर्गादास राठौड़ थे। ध्यान रखना इस बात का। अब आपको पता है कि अजीतसिंह पर वापस आते हैं अपने अजीतसिंह, क्योंकि अजीतसिंह का ही संरक्षण किया था अजीतसिंह का, जिन्होंने लगभग 1679 से 1724 ईस्वी तक शासन किया था यहाँ पर अजीतसिंह ने। तो अजीतसिंह पर वापस चलते हैं। तो अजीतसिंह का ध्यान रखना, मैंने आपको वहां तक बता दिया था कि अजीतसिंह का पालन पोषण और उनको किस तरह की जागीर जो है इनको प्रदान की गई और अजीतसिंह ने जो है वो इनको क्या दे दिया है? देश निकाला दे दिया। किसको? दुर्गादास राठौड़ को। आगे हम पढ़ते हैं, आगे वापस के पीछे वाली बातों को मैं यहाँ पर वापस नहीं दोहराऊंगा, तो आगे देखते हैं। ध्यान रखना 1707 ईस्वी के अंदर क्या हुआ कि औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। यहां से चलते हैं, औरंगजेब की मृत्यु, प्रारंभिक बातें मैंने आपको बताई दी थी इनकी। औरंगजेब की क्या होती है? मृत्यु होती है 1707 ईस्वी में। तब इनके बेटों के बीच में, किनके बेटों के बीच में जो है क्या होता है? उत्तराधिकारी संघर्ष होता है। कौन सा संघर्ष? उत्तराधिकारी संघर्ष होता है, ठीक है ना, उत्तराधिकारी संघर्ष होता है। तो <clears throat> कौन सा संघर्ष होता है? उत्तराधिकारी संघर्ष होता है। तो अब इसके बाद में उत्तराधिकारी संघर्ष होता है, तो इस उत्तराधिकारी संघर्ष और यहां पर कौन है? अजीतसिंह है। इसके बाद में सन 1708 ईस्वी के अंदर एक समझौता होता है, देवारी समझौता। कौन सा समझौता होता है? देवारी समझौता, जो कि हम कहाँ पढ़ चुके हैं? मेवाड़ के अंदर देवारी समझौता हम पढ़ चुके हैं। इस देवारी समझौते के परिणाम स्वरूप अजीतसिंह को क्या बनाया जाता है? राजा बनाया जाता है। राजा बनता है, क्योंकि पहले आपको पता है कि उस भूमि को खालसा घोषित कर रखा था। क्या घोषित कर रखा था? खालसा घोषित कर रखा था। अब अजीतसिंह को क्या बनाया जाता है? राजा बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? राजा बनाया जाता है, ठीक है ना। तब ये बताते हैं कि राजा बनने के बाद भी दुर्गादास राठौड़ ने अजीतसिंह को शासक बनने के लिए जो है तीस वर्ष तक संघर्ष किया था। दुर्गादास राठौड़ ने लगभग तीस वर्ष तक जो है संघर्ष किया। इसी देवारी समझौते के परिणाम स्वरूप जो है वो अजीतसिंह क्या बनता है? राजा बनता है। क्या बनता है? राजा बनता है। तो ध्यान रखना, देवारी समझौते के परिणाम स्वरूप ही अजीतसिंह क्या बना था? राजा बना था। अजीतसिंह ने क्या किया? अजीतसिंह ने स्वयं ने अजीत चरित्र नामक ग्रंथ की रचना की थी, निर्वाण दुहा नामक ग्रंथ की रचना की, निर्वाण दुहा, गुण सागर नामक ग्रंथ लिखा। कौन सा? गुण सागर, गज उद्धार, गज उद्धार नामक ग्रंथ की रचना की थी। किसने? अजीत सिंह ने। और इन्होंने जो है जोधपुर में घनश्याम जी का मंदिर बनवाया, घनश्याम जी मंदिर का निर्माण करवाया जोधपुर में, ठीक है। और मेहरानगढ़ दुर्ग में, कौन से दुर्ग में? मेहरानगढ़ दुर्ग में इन्होंने फतेह महल बनवाया था अजीत सिंह ने। कौन सा महल बनवाया? फतेह महल। मंडोर में तीन मंजिला, तीन मंजिला एक थाम्बिया महल का निर्माण करवाया, ठीक है ना, एक थाम्बिया महल का निर्माण करवाया था। किसने? अजीत सिंह ने। मैंने आपको बताया ओझा ने अजीत सिंह को जो है क्या कहा है? कान का कच्चा कहा है। क्या कहा है? कान का कच्चा कहा है। और अजीत सिंह के पुत्र जिसका नाम आता है बख्श सिंह, बख्श सिंह ने अपने भाई अभय सिंह के कहने पर अजीत सिंह की क्या कर दी? अजीत सिंह की क्या कर दी है? हत्या कर दी है। अजीत सिंह की क्या कर दी थी? बख्श सिंह के कहने पर इन्होंने अजीत सिंह की क्या कर दी है? हत्या कर दी है। किसने? तो बख्श सिंह ने। तो यह है बख्श सिंह जो है मारवाड़ का दूसरा पितृहंता कहलाता है, पितृहंता कहलाता है। मारवाड़ का दूसरी पितृहंता कौन कहलाता है? तो कौन कहलाता है? बख्श सिंह कहलाता है। इसके बाद में ध्यान रखना अजीत सिंह के दरबारी कवि, अजीत सिंह के दरबारी कवि, दरबारी विद्वान में बात करें तो सबसे पहले नाम आता है जगजीवन भट्ट। चारण कवि था जगजीवन भट्ट, ठीक है ना। जगजीवन भट्ट, इन्होंने अजितोदय, अजितोदय ग्रंथ की रचना की थी। किसकी रचना की है? अजितोदय ग्रंथ की रचना की है। दूसरे इनके दरबारी थे जिनका नाम है वीरभाण। क्या नाम आता है? वीरभाण, जिन्होंने राजरूपक नामक ग्रंथ की रचना की है। किसकी? राजरूपक नामक ग्रंथ की रचना की है। तीसरी बात है सूरती मिश्र। क्या नाम आता है? सूरती मिश्र। और इन्होंने अमर चंद्रिका नामक ग्रंथ की रचना की है। किसकी? अमर चंद्रिका, अमर चंद्रिका नामक ग्रंथ की रचना की है। तो तीन है जगजीवन भट्ट, अजितोदय, वीरभाण राजरूपक, सुरती मिश्र, अमर चंद्रिका नामक ग्रंथ की रचना की है। तो ये थे आपके अजीत सिंह जी। अजीत सिंह जो है इसकी हत्या इसके पुत्र ने कर दी थी। इसके बाद में जो है राजा बनते हैं, उन राजा का नाम आता है अभय सिंह। क्या नाम आता है? अभय सिंह। 1724 से लेकर सत्रह सौ उनचास ईस्वी। पिता अजीत सिंह यही, ये जो है इसके दरबारी कवि में नाम आता है कर्णीदान, कर्णीदान या कर्णीदास, जिसने सूरज प्रकाश नामक ग्रंथ की रचना की है। किसकी रचना की है? सूरज प्रकाश नामक ग्रंथ की रचना की है। सूरज प्रकाश नामक ग्रंथ की रचना की है। और अभय सिंह ने ही जो है 1730 ईस्वी में जोधपुर में, जोधपुर के खेजड़ली गांव में, कौन से गांव में? खेजड़ली गांव में इसके समय में ही जो है जोधपुर के खेजड़ली गांव में अभय समय, अभय सिंह के समय में ही खेजड़ली गांव में लगभग तीन सौ तिरसठ व्यक्तियों ने क्या दिया था, किसके नेतृत्व में? अमृता देवी बिश्नोई के नेतृत्व में वन संरक्षण हेतु बलिदान दिया था। क्या दिया था? वन संरक्षण हेतु बलिदान दिया। वास्तव में हुआ क्या था यहां पर कि अभय सिंह ने जो है अपने मंत्री जिसका नाम था गिरधर दास, गिरधर दास को क्या है कि पहले वहां पर सैनिकों को या लकड़ी लेने के लिए भेजा था, लेकिन उन्होंने, इन्होंने क्या है कि अमृता देवी जो है इनके नेतृत्व में जो है यहाँ के जो प्रमुख महिला और पुरुष थे इन्होंने जो है कि लकड़ी काटने से मना कर दिया। तब इन्होंने गिरधर दास के नेतृत्व में क्या भेज दी थी? सेना भेज दी थी। किसने? तो अभय सिंह ने। अभय सिंह ने गिरधर दास के नेतृत्व में सेना भेजी। तब बताते हैं कि सेना ने जो है यहाँ पर जो है इन वृक्षों को बचाने के लिए अमृता देवी और प्रमुख जो व्यक्ति थे तीन सौ तिरसठ, जिसके अंदर जो है तीन सौ तिरसठ में अगर हम बात करें तो लगभग दो सौ चौरानवे पुरुष, दो सौ चौरानवे पुरुष और 69 महिलाएं थी। ये क्या है कि पेड़ों से लिपट गई। सिर कटे रुख बचे तो भी सस्तो जान, कि सिर कटे रुख, रुख मतलब वृक्ष बचे तो भी सस्तो जान, तो लिपट गई। और इन्होंने जो है गिरधर दास ने लिपटे हुए उन सभी जितने भी लोग थे उन सबको ही क्या है कि उनके साथ में ही, पेड़ों के साथ में ही काट दिया। तो मतलब ये अमृता देवी ने, बिश्नोई ने जो है वो क्या दिया था, यहाँ पर अपना बलिदान दिया था। किसकी रक्षा हेतु? पेड़ों की रक्षा हेतु अपना बलिदान दिया। इतने लोगों का बलिदान दिया गया था, तो ध्यान रखना। और यह खेजड़ली हत्याकांड के नाम से लगभग जो है यह 12 सितंबर को हुआ था, खेजड़ली हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। और इस घटना की स्मृति में, इस घटना की स्मृति में खेजड़ली गांव में क्या लगता है? वृक्ष मेला लगता है। विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला भाद्रपद शुक्ल दशमी को लगता है। भाद्रपद शुक्ल दशमी को जो है ये क्या लगता है? खेजड़ली जो है मेला या वृक्ष मेला लगता है, जो कि विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला है, विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला है, ठीक है ना। और ये कांड जो है खेजड़ली हत्याकांड के नाम से, किस नाम से? हत्याकांड के नाम से जो है ये 28 अगस्त जो 1930 ईस्वी को हुआ था, इसके नाम से जो है ये जाना जाता है, खेजड़ली हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। 12 सितंबर को जो है वृक्ष मेला लगता है, एक तरह से ध्यान रखना। वैसे तो भाद्रपद शुक्ल दशमी आता है और 28 अगस्त 1930 को यह जो खेजड़ली हत्याकांड हुआ था, ठीक है ना, खेजड़ली हत्याकांड हुआ था। और 12 सितंबर को सितंबर वृक्ष मेला लगता है, मतलब खेजड़ी दिवस के रूप में मनाते हैं, खेजड़ली दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है ना। पर्यावरण संरक्षण हेतु जो है सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जो है दिया जाता है पर्यावरण संरक्षण हेतु, उस पुरस्कार का नाम है अमृता देवी वन्यजीव पुरस्कार, पुरस्कार वन्यजीव पुरस्कार, अमृता देवी वन्यजीव पुरस्कार, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में की गई थी। इसके तहत किसी संस्था को तो पर्यावरण संरक्षण के हेतु एक लाख रुपए दिए जाते हैं और किसी व्यक्ति ने अगर पर्यावरण संरक्षण का कार्य किया है तो उसे पचास हजार रुपये दिए जाते हैं। कितने दिए जाते हैं? पचास हजार रुपये दिए जाते हैं। और जोधपुर के सर्वप्रथम यह पुरस्कार जोधपुर के गंगाराम बिश्नोई को दिया गया था। किसको दिया गया? गंगाराम बिश्नोई को दिया गया था, ठीक है ना। किसको दिया गया है? गंगाराम बिश्नोई को यह पुरस्कार दिया गया है। तो ध्यान रखना, गंगाराम बिश्नोई को यह पुरस्कार दिया गया है, ठीक है ना। और इसके बाद में अगर हम बात करें इसी के अंदर ही, तो लगभग अभय सिंह ने ही सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी के हुरडा सम्मेलन में भाग लिया था, ठीक है ना। और हुरडा सम्मेलन में भाग लिया था। इसी के समय में दरबारी कवि में और बात करें तो एक नाम आता है जगजीवन भट्ट, जो पहले भी थे, जिन्होंने अजितोदय लिखा था। और इस समय जगजीवन भट्ट ने जो है अभ्युदय नामक ग्रंथ की रचना की थी। किसकी? अभ्युदय नामक ग्रंथ की रचना की थी, ठीक है। और इसी समय माधोराज भी थे। किसने? माधोराज ने शाला भक्ति प्रकाश की रचना की थी, ठीक है ना। अब इसके बाद में महाराजा अभय सिंह के पुत्र थे राम सिंह, वह राम सिंह शासक बनते हैं। कौन शासक बनते हैं? राम सिंह, जो लगभग सत्रह सौ उनचास से लेकर सत्रह सौ इक्यावन तक ही शासक रहे थे। लेकिन इसके बाद में राम सिंह का चाचा जिसका नाम आता है बख्श सिंह, जिसने अपने पिता की अजीतसिंह की हत्या की थी, वो राजा बनता है। सत्रह सौ इक्यावन से लेकर सत्रह सौ बावन तक शासक रहते हैं, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद में बख्श सिंह का पुत्र विजय सिंह शासक बनता है। कौन बनता है? बख्श सिंह का पुत्र विजय सिंह शासक बनता है। सत्रह सौ बावन से लेकर यह सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी तक शासन करते हैं। कौन है? विजय सिंह। विजय सिंह ने अपने जोधपुर में क्या खोली थी? टकसाल, टकसाल खोली है, ठीक है। और उसी समय मुगल बादशाह था शाह आलम। कौन है? शाह आलम द्वितीय। इस शाह आलम द्वितीय से इसने क्या ली थी? परमिशन ली थी, परमिशन, परमिशन ली है टकसाल खोलने की, ठीक है ना। और इसने इसी टकसाल में विजय शाही, किस नाम से? विजय शाही क्या चलाए थे इसने? इसी टकसाल में सिक्के चलाए थे। विजय शाही नाम से सिक्के चलाए थे किसने? इसने, ठीक है ना। और इसी ने नाथद्वारा में वैष्णव धर्म भी स्वीकार कर लिया था। इसके समय में युद्ध हुआ था कौन सा? तुंगा का युद्ध सन सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी के अंदर। तुंगा के युद्ध में जयपुर के साथ मिलकर, किसके साथ है? जयपुर के साथ मिलकर मराठों को पीछे हटने पर, पीछे हटने पर क्या किया था? मजबूर किया था। मतलब मराठों का जो है इसने सत्रह सत्तासी ईस्वी में जो है तुंगा के युद्ध में जयपुर रियासत का साथ दिया था। इसी समय जो है डंगा का युद्ध या डंगावास का युद्ध लड़ा गया था मेड़ता सिटी नागौर सन सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में, जिसमें जो है इधर तो कौन है, इधर तो विजय सिंह है। कौन है? विजय सिंह राठौड़ है। सामने जो है ग्वालियर के थे महादजी सिंधिया, महादजी सिंधिया, और इसका नेतृत्व कौन कर रहा था? इसका सेना नायक डी बोइन कर रहा था। कौन कर रहा था? डी बोइन। इसने इसका नेतृत्व किया था। डंगा का युद्ध सन सत्रह सौ नब्बे ईस्वी मेड़ता सिटी, ठीक है ना। और ये विजय सिंह जो है इसी के अंदर जो है इस युद्ध में क्या हुए थे? पराजित हुए थे। इसका परिणाम यह निकला था कि सत्रह सौ इक्यानवे में सांबर की संधि हुई थी। कौन सी संधि हुई है? सांबर की। कब हुई है? सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में। और इसके तहत अजमेर शहर, कौन सा शहर है? अजमेर शहर, और साठ लाख रुपए, कितने? साठ लाख रुपए मराठों को देना निश्चित हुआ था। किनको? मराठों को देना निश्चित हुआ था, क्योंकि इस युद्ध में विजय सिंह जी क्या हो गए थे? पराजित हो गए थे। विजय सिंह पराजित हो गए थे। तब साठ लाख रुपए और अजमेर शहर जो है मराठों को देना इसके सांबर की संधि के तहत क्या हुआ था? निश्चित हुआ था। विजय सिंह की इसकी पासवान थी जिसका नाम था गुलाब राय। क्या नाम है? गुलाब राय। इस गुलाब राय का प्रभाव था किस पर? विजय सिंह पर। किस पर प्रभाव था? विजय सिंह पर, जिसे जो है जोधपुर की, इस गुलाब राय को जोधपुर की नूर जहां कहा जाता है। जिस तरह से नूर जहां का शाहजहां पर अधिकार था या प्रभाव था, उसी तरह से इस गुलाब राय का इस पर भी प्रभाव था। इसी गुलाब राय ने जोधपुर में गुलाब सागर तथा रानीसर तालाब, और कौन सा? रानीसर तालाब, और एक चीज महिला बाग का झालरा, इसका निर्माण करवाया था, ठीक है ना। महिला बाग का झालरा निर्माण करवाया था। मतलब पूरा प्रभाव था इस तरह से, मतलब राज्य इसने अपनों में ही बांट दिया था, इस तरह से बताते हैं। तब इस जो है विजय सिंह की बड़ी आलोचना की गई थी। और विजय सिंह को ध्यान रखना, श्यामल दास ने ही, किसने? विजय सिंह को श्यामल दास ने ही जो है जहांगीर का नमूना कहा है। क्या कहा है? जहांगीर का नमूना कहा है। जहांगीर का क्या कहा गया इसको? नमूना कहा गया है। किसको? जहांगीर का नमूना कहा गया है। इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है ना। इसके बाद में जो है ध्यान रखना, यहाँ पर छोटी सी बात और आती है। इसी गुलाब राय के कहने पर, किसके? गुलाब राय ने विजय सिंह के पुत्र मान सिंह को उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। किसको? मान सिंह को उत्तराधिकारी घोषित किया था।
मगर सरदारों के विरोध के कारण इसके दूसरे पुत्र भीम सिंह को क्या बना दिया गया? भीम सिंह को उत्तराधिकारी बना दिया गया था, उत्तराधिकारी बनाया, ठीक है। और इसी समय दरबारी थे जिसका नाम था बिशन सिंह बारठ। इस बिशन सिंह बारठ ने जो है विजय विलास, विजय विलास नामक ग्रंथ की रचना की थी। विजय विलास नामक क्या लिखा है? ग्रंथ की रचना की है, ध्यान रखना, ठीक है ना। इसके बाद में आपके आता है भीम सिंह। कौन शासक बनता है? भीम सिंह राजा बनता है सत्रह सौ तिरानवे से लेकर 1803। भीम सिंह वही है कृष्णा कुमारी विवाद वाला भीम सिंह। कृष्णा कुमारी विवाद हमने पढ़ लिया है, तो कृष्णा कुमारी विवाद में जो हमने भीम सिंह पढ़ा था वही भीम सिंह है। मतलब भीम सिंह की सगाई जो है वो कृष्णा कुमारी से हुई थी, लेकिन क्या हो गया, शादी से पूर्व ही इसकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। वही भीम सिंह है, इसके बारे में हमने चर्चा कर ली थी। भीम सिंह के शासनकाल में ध्यान रखना, भीम भट्ट के द्वारा, किसके द्वारा? भीम भट्ट के द्वारा भीम प्रबंध की रचना की गई। किसकी रचना की गई? भीम प्रबंध की रचना की गई थी, ठीक है। और दूसरा है इसके दरबार में जिसका नाम है रामकरण। क्या नाम आता है? रामकरण। और इस रामकरण ने जो है इसके दरबार में अलंकार समुच्चय की रचना की थी, अलंकार समुच्चय की ग्रंथ की रचना की थी। तो ये भीम प्रबंध लिखा गया है और एक अलंकार समुच्चय लिखा गया है। इसके बाद में आता है मान सिंह। कौन आता है? मान सिंह। ये मान सिंह आपको पता है कि गुलाब राय के कारण ही उत्तराधिकारी संघर्ष में जालौर में उलझा हुआ था। कौन? मान सिंह। तब बताते हैं कि तभी नाथ संप्रदाय के गुरु आते हैं। किसके? नाथ संप्रदाय के गुरु आते हैं जिनका नाम आता है आयस देवनाथ। क्या नाम आता है? आयस देवनाथ। इस आयस देवनाथ ने इन्होंने क्या किया कि इनके जो है मान सिंह के राजा बनने की घोषणा कर दी। क्या कर दी थी? राजा बनने की घोषणा कर दी कि भावी राजा जो है वो कौन बनेगा? अब मान सिंह बनेगा। कि जब इसके राजा बनने की मान सिंह के घोषणा कर दी गई, ठीक है, आयस देवनाथ गोरखनाथ संप्रदाय से थे भी, जब ये मान सिंह जो है उत्तराधिकारी संघर्ष में जालोर में घिरे हुए थे, तब इसके आयस देवनाथ जी ने राजा बनने की घोषणा कर दी। जब मान सिंह राजा बने तो इन आयस देवनाथ को कहाँ बुलाया? जोधपुर बुलाया। और जोधपुर बुलाने के बाद अपना क्या बना दिया? इनको गुरु बना दिया। क्या बनाया? गुरु बनाया। आयस देवनाथ को दरबार में आमंत्रित किया और गुरु बना दिया। और खुद जो है, खुद ये सन्यासी राजा के नाम से विख्यात हो गए। कौन है? सन्यासी राजा जो है मान सिंह खुद सन्यासी राजा के नाम से विख्यात हो गए। और नाथ संप्रदाय के प्रधान मंदिर, मंदिर या जिसको कह सकते हैं कि राजस्थान में प्रधान पीठ महामंदिर का क्या करवाया गया इनके द्वारा? महामंदिर का निर्माण करवाया गया। किसके द्वारा? मान सिंह के द्वारा महामंदिर का जोधपुर में निर्माण करवाया गया, जिसका निर्माण लगभग 1812 ईस्वी में करवाया गया था। चौरासी नक्काशीदार खंभों वाला मंदिर है, नक्काशीदार खंभों वाला मंदिर है जो राजस्थान में जो है नाथ संप्रदाय की क्या मानी जाती है? प्रधान पीठ। इन्होंने ही यहाँ पर दूसरा एक मंदिर और बनवाया था, उदयनाथ मंदिर का निर्माण भी किसने करवाया है? मान सिंह ने करवाया है। किसने करवाया है? मान सिंह ने। और मान सिंह ने अनेक ग्रंथों की रचना भी की थी, ध्यान रखना। नाथ पुराण लिखा है, कौन सा ग्रंथ? नाथ पुराण। नाथ जी की वाणी, नाथ जी की वाणी नामक ग्रंथ की रचना की थी। इसके अलावा नाथ चरित्र लिखा है, कृष्ण विलास, इन ग्रंथों की रचना जो है वो किसने की है? मान सिंह ने। नाथ पुराण है, नाथ जी की वाणी है, नाथ चरित्र है, कृष्ण विलास नामक ग्रंथों की रचना किसने की है? तो इनकी रचना जो है वो किसने की है? मान सिंह ने की है। किसने? मान सिंह ने, ठीक है ना। और इन्होंने एक मान पद्य, मान पद्य संग्रह नामक ग्रंथ की रचना की थी। इस ग्रंथ को प्रकाश में लाने का श्रेय, प्रकाश में लाने का श्रेय राम गोपाल मेहता को जाता है। किसको? राम गोपाल मेहता को जाता है प्रकाश में लाने का श्रेय, ठीक है ना। 1807 ईस्वी के गिंगोली के युद्ध में, गिंगोली का युद्ध याद आ रहा है, परबतसर नागौर, कृष्णा कुमारी को लेकर युद्ध हुआ था जो हमने मेवाड़ में पढ़ा था, ठीक है ना। गिंगोली का युद्ध, कृष्णा कुमारी को लेकर जो युद्ध हुआ था, वही गिंगोली के युद्ध में जो है ये क्या हुए थे? पराजित हुए थे। किससे? जगत सिंह से। मारवाड़ का मान न माना, जगत आ गया गिंगोली में, जगत आ गया गिंगोली में, पिंडारी ने नाम कमाया रक्तपात की होली में, जो हमने पढ़ा था वही है ये। अठारह सात ईस्वी गिंगोली का युद्ध में जो है ये क्या हुआ है? पराजित हुआ है। कौन? मान सिंह। और 1818 में, 1818 ईस्वी में अंग्रेजों के साथ क्या कर ली थी? संधि कर ली। संधि भी कर ली और इन संधियों का उल्लंघन करने वाला, उल्लंघन करने वाला राजपुताने का या मारवाड़ का क्या है ये प्रथम राजा माना जाता है। कौन है? मान सिंह। संधियों का उल्लंघन करने वाला राजपुताने का पहला राजा है। परिणाम स्वरूप अंग्रेजों ने क्या किया? अंग्रेजों ने इसके संचालन हेतु, ठीक है ना, अंग्रेजों ने जोधपुर के संचालन हेतु जॉन लूडलो को, लूडलो को क्या बना दिया था? प्रशासक बना दिया। क्या बना दिया? प्रशासक बना दिया था, ध्यान रखना। और इसी मान सिंह का दरबारी है, दरबारी जिसका नाम क्या है? दरबारी है बांकीदास। क्या नाम आता है? बांकीदास, जिसे मारवाड़ का बीरबल कहते हैं, मारवाड़ का बीरबल कहा जाता है। इन्हें बांकीदास ने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम था बांकीदासरी ख्यात। कौन सा लिखा है? बांकीदासरी ख्यात, जिसे मारवाड़ रा राठौड़ारी ख्यात कहते हैं। मारवाड़ रा राठौड़ारी ख्यात के उपनाम से जाना जाता है, ये इन्होंने लिखा था। और ध्यान रखना, मान सिंह ने मेहरानगढ़ दुर्ग में मान सिंह पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय की स्थापना की थी। पुस्तकालय मान सिंह पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय बनवाया था जोधपुर दुर्ग में। किसने? मान सिंह ने। किसने? मान सिंह ने। और 1841 ईस्वी में मान सिंह ने जोधपुर में त्याग प्रथा पर, किस पर? त्याग प्रथा पर क्या लगाई थी? रोक लगाई। त्याग प्रथा पर क्या लगाई थी? रोक लगाई। अब इस मान सिंह के बाद में जो है राजा बनता है जिसका नाम है महाराजा तख्त सिंह। कौन सा राजा बनता है? तख्त सिंह। अठारह से लेकर अठारह तक ये क्या रहते हैं? राजा रहते हैं। कौन रहते हैं? तख्त सिंह राजा रहते हैं। एक पहली ध्यान रखना, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के शासक थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के शासक आते हैं कौन है? तख्त सिंह आते हैं, ठीक है ना। मेहरानगढ़ दुर्ग में इन्होंने कौन सी चौकी बनाई है? श्रृंगारी चौकी बनाई है। मेहरानगढ़ दुर्ग में श्रृंगारी चौकी का निर्माण करवाया, जहां पर राजाओं के क्या होते हैं? राज्याभिषेक। मैंने आपको बताया जोधपुर के राजाओं के राज्याभिषेक बागड़ी गांव के जेतावत किया करते थे, लेकिन प्रारंभ में इनके राज्याभिषेक जो है मेहरानगढ़ दुर्ग के चामुंडा माता के मंदिर में होते थे प्रारंभ में राज्याभिषेक। लेकिन इनके समय में जो है राज्याभिषेक कहाँ है? तो राज्याभिषेक कहाँ होने लग गए थे? श्रृंगारी चौकी जो है जोधपुर में इनमें निर्माण करवाया। इन्होंने जो है कन्यावध को रोकने के लिए, कन्यावध को रोकने के लिए आज्ञाएं प्रसारित की है, ठीक है ना। और इन्हें मारवाड़ के पत्थरों पर खुदवाया था इन आज्ञाओं को। मारवाड़ के जो है, मारवाड़ के आज्ञाओं को पत्थरों पर खुदवाया था, किले की दीवारों पर लगा दिया था इन पत्थरों को, ध्यान रखना। अजमेर में मेयो कॉलेज की जब स्थापना हुई, कौन से कॉलेज की? मेयो कॉलेज की जब स्थापना हुई तो एक लाख का चंदा दिया था इन्होंने। किन्होंने दिया है? तख्त सिंह ने दिया था, ठीक है ना। और इनके समय में ही मारवाड़ का प्रथम छापा खाना खोला गया था। छापा खाना खोला गया था किनका? जो है मारवाड़ का प्रथम छापा खाना जो है तख्त सिंह के शासनकाल में खोला गया था, ठीक है ना। इन्होंने ध्यान रखना चामुंडा माता के मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया, जीर्णोद्धार करवाया था। चामुंडा माता के मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था जो जोधपुर में बना हुआ है चामुंडा माता का मंदिर, इसका जीर्णोद्धार करवाया था, ध्यान रखना। किन्होंने करवाया है? महाराजा तख्त सिंह ने। इसके बाद में आता है महाराजा जसवंत सिंह। कौन आते हैं? जसवंत सिंह सेकंड आते हैं। पहला हमने पढ़ लिया जसवंत सिंह सेकंड, जिन्होंने लगभग अठारह सौ तिहत्तर से लेकर अठारह सौ पचानवे ईस्वी तक शासन किया है। महाराजा जसवंत सिंह का नाम आता है, ठीक है ना, महाराजा जसवंत सिंह। इनके शासनकाल में अठारह सौ इक्यासी में जोधपुर की एक तो प्रथम जनगणना हुई थी। क्या हुई है? प्रथम जनगणना हुई है, ठीक है ना। इनके शासनकाल में दयानंद सरस्वती कौन है? जोधपुर आए थे। कहाँ आए हैं? जोधपुर आए हैं। ये जोधपुर आए थे कब? अठारह सौ तिरासी में। उसी समय बताते हैं कि जब ये जोधपुर में प्रवेश किए तब ये जसवंत सिंह से मिलना चाहते थे, लेकिन जसवंत सिंह ने जो है उस सेनापति की, उस सैनिक की कोई बात नहीं सुनी कि भी आपसे मिलने के लिए कौन आए हैं। तब बताते हैं कि इसके दरबार में सीधे ही चले जाते हैं।
तो सीधे ही चले जाते हैं। तब जसवंत सिंह को देखते हैं कि भोग विलास में अपना जीवन व्यतीत करते हैं और इनका स्वागत वगैरह कुछ नहीं किया गया। किनका? स्वामी दयानंद सरस्वती का। क्रोधित हो जाते हैं ये, क्रोधित हो जाते हैं तो खरी खोटी सुनाते हैं किसको? जसवंत सिंह को। तब यह बात इनकी एक नृत्यांगना डांसर थी जिनका नाम था नन्ही जान, नन्ही जान को अच्छी नहीं लगी भी जसवंत सिंह ने की कह दियो। तब नन्ही जान ने जो है रसोईया था जिसका नाम था गौड़ मित्र, गौड़ मित्र के साथ मिलकर जो है जो इनको गिलास दिया गया था उस गिलास के अंदर कांच मिला दिया, मतलब एक तरह से जहर मिला दिया। और वो जहर वाला गिलास जो है, दूध का गिलास जो था वो किसको पिला दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती, जिसके कारण इनकी तबीयत खराब हो गई। इनको कहाँ रेफर कर दिया गया? तो इनको अजमेर भेज दिया गया। कहाँ रेफर कर दिया गया? अजमेर भेज दिया गया। और यहीं अजमेर में ही इनकी जो है तीस अक्टूबर, तीस अक्टूबर को अजमेर अठारह सौ तिरासी ईस्वी को अजमेर में इनकी क्या हो गई थी, ध्यान रखना। तो अजमेर में ही इनकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। किन की मृत्यु हो जाती है? स्वामी दयानंद सरस्वती की, ठीक है ना। इन्होंने जो है अंग्रेजों के द्वारा आयोजित अठारह ईस्वी का कलकत्ता दरबार और अठारह ईस्वी का दिल्ली दरबार में भाग लिया था। दिल्ली दरबार में भाग लिया है। किन्होंने भाग लिया है? जसवंत सिंह ने भाग लिया है। इसके अलावा महारानी विक्टोरिया के स्वर्ण जुबली उत्सव उत्सव में भाग लिया है और भाग लेने के लिए इन्होंने अपने मंत्री अठारह ईस्वी में जो स्वर्ण जुबली अवसर हुआ था, उत्सव हुआ था महारानी विक्टोरिया का लंदन के अंदर, तो उस अवसर पर इन्होंने अपने मंत्री प्रताप सिंह को भेजा था। किसको भेजा है? प्रताप सिंह को प्रतिनिधि के रूप में भेजा था। प्रताप सिंह को कहाँ पर है? इंग्लैंड भेजा था, ठीक है ना। और जसवंत सिंह के प्रधानमंत्री ही थे जिसका नाम है प्रताप सिंह। इन्होंने जोधपुर में जुबली कोर्ट, जुबली कोर्ट जो है परिसर का निर्माण करवाया, परिसर का निर्माण करवाया था। कहाँ करवाया है? तो जुबली कोर्ट परिसर का निर्माण जोधपुर में ही करवाया है। कहाँ करवाया है? जोधपुर में, ठीक है ना। सर प्रताप, ये सर प्रताप ही है जिन्होंने यहाँ जोधपुर में कायलाना झील का निर्माण करवाया, कायलाना झील का निर्माण करवाया है, ठीक है ना। कायलाना झील को प्रताप सागर झील के नाम से भी जाना जाता है। और जोधपुर में जो ये पैंट कोट का जो फैशन आया था वो इन्हीं सर प्रताप के समय में ही आया था। सर प्रताप ने ही सर्वप्रथम ऐसा माना जाता है कि इन्होंने ही पहना था। पहले तो बहुत मजाक उड़ाया गया, लेकिन बाद में जो है वहाँ की रानी जो है बहुत इम्प्रेस हुई थी इनसे। तो ये बातें भी इन्हीं के समय में आएगी अपने। और इन्हीं के समय में ही अठारह सौ चौरासी में जोधपुर में जो है नगर पालिका स्थापित हुई थी, नगर पालिका स्थापित हुई। अठारह सौ पिचासी में इनके समय में ही बाल विवाह पर, जोधपुर में जसवंत सिंह के समय में ही बाल विवाह पर क्या लगा दिया गया था? प्रतिबंध लगाया गया। क्या लगाया गया है? प्रतिबंध लगाया गया है, ध्यान रखना। इसके बाद में आता है महाराजा सरदार सिंह। महाराजा सरदार सिंह अठारह सौ पिचानवे ईस्वी, अठारह सौ पिचानवे से लेकर 1911 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया था। किसने? महाराजा सरदार सिंह ने शासन किया है। महाराजा सरदार सिंह ने जो है अठारह सौ पिचानवे से लेकर उन्नीस सौ जो है ग्यारह ईस्वी तक शासन किया है। किसने किया है? महाराजा सरदार सिंह ने। महाराजा सरदार सिंह इन्होंने 1906 ईस्वी में अपने पिता जसवंत सिंह की याद में, जसवंत सिंह की याद में क्या बनवाया है? जसवंत थड़ा का निर्माण करवाया है। जसवंत थड़ा का क्या करवाया है? अपने पिता जसवंत सिंह की याद में जसवंत थड़ा का निर्माण करवाया है। और इस जसवंत थड़ा को क्या कहा जाता है? राजस्थान का ताजमहल कहा जाता है, ताजमहल कहते हैं। नोट, राजस्थान का दूसरा ताजमहल अबलामिणी का महल है। कौन सा है? अबलामिणी का महल है, अबलामिणी का महल है। ये राजस्थान का क्या है? दूसरा ताजमहल है, कोटा के अंदर है, जिसका निर्माण जो है कोटा या राजस्थान का दूसरा ताजमहल, इसे हड़ौती का ताजमहल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हड़ौती का ताजमहल भी कहा जाता है, ध्यान रखना। ये जो आपको यहाँ पर मेहरानगढ़ दुर्ग दिखाई दे रहा है, ये तो कौन सा दुर्ग है? मेहरानगढ़ दुर्ग है। कौन सा है? मेहरानगढ़ दुर्ग। और मेहरानगढ़ दुर्ग के लगभग एक किलोमीटर दूरी पर जो है ये, ये जो है ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये क्या है? ये जसवंत थड़ा है। क्या है? जसवंत थड़ा है, जो क्या कहलाता है? राजस्थान का ताजमहल कहलाता है। राजस्थान का क्या कहलाता है? ताजमहल कहलाता है। जसवंत थड़ा जो आपको ये दिखाई दे रहा है, ये व्हाइट से कलर का, ये जसवंत थड़ा है जो राजस्थान का ताजमहल है। मतलब मिस्त्रियों ने इसे बहुत बढ़िया तरीके से बनाया है। कैसे कि ये बताती हैं कि यहाँ के जो दंत कथाएं मिलती है कि ये इस पूरे पूरे जसवंत थड़े को क्या किया जा सकता है, फोल्ड किया जा सकता है। इतनी बढ़िया क्वालिटी से तैयार किया गया है। मतलब प्रत्येक पत्थर को इसको अलग किया जा सकता है, इसे किसी प्रकार का पत्थरों के अलावा किसी भी प्रकार का कोई सपोर्ट नहीं है। प्रत्येक पत्थर को इसको क्या किया जा सकता है, अलग किया जा सकता है। This is a मिस्त्री क्वालिटी, बढ़िया क्वालिटी से बनाया गया है। किसको? जसवंत थड़े को, ध्यान रखना। इसी के समय इसी महाराजा जो सरदार सिंह है, कौन है? महाराजा जो सरदार सिंह है, सरदार सिंह है को पोलो का शौक था। किसका? पोलो का शौक था। होने के कारण, पोलो का शौक होने के कारण इनके शासनकाल को पोलो का क्या कहा जाता है? घर कहते हैं। क्या कहते हैं? पोलो का घर कहते हैं। इनके शासनकाल को पोलो का शौक होने के कारण इनके शासनकाल को पोलो का क्या कहा जाता है? घर कहा जाता है, ध्यान रखना, ठीक है ना। इसी का शासनकाल होने के कारण। इसके बाद में आता है सुमेर सिंह नाम का राजा बनता है। क्या नाम आता है? सुमेर सिंह।
1911 से लेकर 1918 तक इन्होंने शासन किया था सुमेर सिंह ने, ठीक है ना। ये जो है जॉर्ज पंचम, जॉर्ज पंचम के राज्यारोहण, राज्यारोहण जो है राज्यारोहण समारोह पर, समारोह पर 1911 ईस्वी के दिल्ली दरबार में भाग लिया था, दिल्ली दरबार में भाग लिया, ठीक है ना। इसके बाद में शासक बनता है जिनका नाम आता है उमेद सिंह। क्या नाम आता है? उमेद सिंह। 1918 से लेकर उन्नीस तक इन्होंने शासन किया। किन्होंने शासन किया? उमेद सिंह ने। उमेद सिंह ने जोधपुर के छित्तर पैलेसों से, छित्तर पत्थर थे जोधपुर के, इन छित्तर पत्थरों से जोधपुर में जो है उमेद भवन का निर्माण करवाया। किसका निर्माण करवाया? उमेद भवन का निर्माण करवाया, जिसे उमेद भवन को छित्तर पैलेस के नाम से भी जाना जाता है। लगभग उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में प्रारंभ हुआ था उमेद भवन, 1940 में बनकर क्या हो गया था, ये पूर्ण हो गया था। और इसमें जो आकर्षक है वो आकर्षक घड़ी संग्रहालय है, ध्यान रखना, घड़ी संग्रहालय इसमें जो है आकर्षक का प्रमुख केंद्र है, ठीक है ना। और यह उमेद भवन विश्व का, विश्व का सबसे बड़ा रहवासी भवन है, रहवासी भवन है। बाकी आप कल्चर में इसको पढ़ लोगे अच्छी तरह से। और ये जो है मारवाड़ का नाम जोधपुर भी इन्हीं उमेद सिंह के समय में ही पड़ा था। मारवाड़ का नाम जोधपुर जो है इन्हीं उमेद सिंह के समय में ही पड़ा था, इसीलिए उमेद सिंह को मारवाड़ का या जोधपुर का निर्माता भी कहा जाता है। मारवाड़ का और या जोधपुर का क्या कहा जाता है, इसको निर्माता भी कहा जाता है। किसके शासनकाल को? उमेद सिंह के शासनकाल को। इसके बाद में आता है महाराणा हनुवंत सिंह। कौन आते हैं? महाराणा हनुवंत सिंह उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनचास। एकीकरण के समय में जोधपुर के शासक, एकीकरण के समय में जोधपुर के शासक, जोधपुर शासक एकीकरण के समय में क्या थे? जोधपुर शासक थे, ठीक है ना। और ये शासक हैं जो कि किससे पाकिस्तान में मिलना भी चाहते थे। ये क्या करना चाहते थे? पाकिस्तान में मिलना चाहते थे। इन्हें वृहद राजस्थान संघ जोधपुर है जो है वृहद राजस्थान संघ में, वृहद राजस्थान है संघ में जो है इस ये जो चरण था वृहद राजस्थान संघ, इसे को जो जोधपुर में राजस्थान में क्या कर लिया गया था, सम्मिलित कर लिया गया था। और इन्हीं जो है बात करते हैं, यही जो हनुवंत सिंह है, हनुवंत सिंह की पत्नी थी जिनका नाम क्या आता है, कृष्णा कुमारी। हनुवंत सिंह की पत्नी जिनका नाम क्या आता है, कृष्णा कुमारी। यही जो कृष्णा कुमारी थी, हनुवंत सिंह जी की पत्नी कृष्णा कुमारी जो थी, यह कृष्णा कुमारी जो है भारत की, भारत की अंतिम राजमाता थी जिनकी मृत्यु 2018 में हुई।
भारत की अंतिम राजमाता थी जिनकी मृत्यु जो है 2018 में हुई थी, कृष्णा कुमारी, जो इन्हीं हनुमंत सिंह की पत्नी थी, ठीक है ना, ध्यान रखना। और जोधपुर के शासकों की जो कुल देवी आती है, जोधपुर के शासकों की जो कुल देवी आती है, उन कुल देवी में नाम किसका आता है? तो नागणेची माता। कौन सी माता है? नागणेची माता है। कौन सी माता? नागणेची माता, जोधपुर के शासकों की कुलदेवी। और जोधपुर के शासकों की राठौड़ों की जो छतरियां हैं, शासकों की छतरियां जो है वो मंडोर जोधपुर में, मंडोर जोधपुर में। वैसे यहाँ पर सामंत और कुछ शासकों की छतरियां जो है आपके कागा की छतरियों के नाम से जानी जाती है, कागा की छतरियां इनके नाम से, उपनाम से भी जानी जाती है, ध्यान रखना। तो मैंने आपको किसके बारे में बताया? हनुमंत सिंह के एकीकरण के समय में जोधपुर के शासक है, इनके समय में वृहद राजस्थान संघ में जोधपुर को जो है वृहद राजस्थान संघ में क्या कर लिया गया था? सम्मिलित कर लिया गया, मतलब राजस्थान में सम्मिलित कर लिया गया था। तो इन्हीं के समय में हुआ था, ध्यान रखना, ठीक है ना। एकमात्र ऐसे शासक है जो कि मतलब पाकिस्तान में मिलना चाहते थे। इसी के साथ ही आपके जोधपुर का इतिहास वो क्या होता है? समाप्त होता है। जोधपुर के इतिहास क्या होता है? समाप्त होता है। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही। बाकी अपने चर्चा करेंगे कल। कल अपने जो है एक नया इतिहास, बीकानेर का इतिहास प्रारंभ करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you for today.